हम बात कर रहे हैं Income Tax के Introduction की और हम असेसमेंट ईयर 22-23 की बात कर रहे हैं। वो क्या होता है वो भी अभी हम समझने वाले हैं आगे बढ़कर। पहले थोड़ा सा इसके बारे में बेसिक Introduction हम पढ़ लेते हैं कि Income Tax क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा सा बेसिक हम पढ़ लेते हैं। हिस्ट्री पर जाएं, बेसिक हिस्ट्री पर जाएं तो Income Tax पहली बार इंडिया में 1860 में सर जेम्स विल्सन ने इंट्रोड्यूस किया था। और क्योंकि उस समय 1857 में हमें पता है कि फर्स्ट फ्रीडम फाइट हुई थी, स्टार्ट हुआ था, तो उस समय बहुत खर्चा हो गया, तो उस पैसा चाहिए था, तो उसके लिए फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज़ को ओवरकम करने के लिए 1860 में इसको इंट्रोड्यूस करा गया। It was based on the British Income Tax Act. वैसे भी ज़्यादातर इंडिया के अंदर जो भी एक्ट हैं वो सब ब्रिटिश एक्ट पर बेस्ड हैं। After this it was amended for the several times. In 1916 grade system was introduced to levy tax. Grade system का मतलब होता है कि जिसकी इनकम ज़्यादा है उस पर ज़्यादा टैक्स लगेगा, जिसकी इनकम कम है उसके ऊपर कम टैक्स लगेगा। In 1917 concept of super tax was imposed if the income exceed 50,000. तो ये वो था जिसके जिसकी इनकम बहुत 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 ज़्यादा है तो उसके ऊपर टैक्स लगाया जाए, एक्स्ट्रा टैक्स, उसे सुपर टैक्स बोला गया। On the basis of report given by Law Commission and Direct Tax Administration Inquiry Committee, Income Tax Act was passed in 1961. तो इंडिया में जो हम Income Tax एक्ट पढ़ने जा रहे हैं ये 1961 में आया था, जो अभी तक एप्लीकेबल है। इसमें एवरी ईयर चेंजेस होते हैं, बट ये बेसिक 1961 में जो बेस था वो सारा का सारा अभी भी एप्लीकेबल है। Income Tax Act 1961 extend to whole of India. Income Tax Rule 1962 came into force from 1 April 1962. तो ये 1 अप्रैल 1962 से आया, तब से चल रहा है। इसमें हम आज इस चैप्टर के अंदर जो पढ़ने जा रहे हैं वो बेसिक बातें पढ़ेंगे कि क्या नाम जो हम बेसिक पढ़ेंगे, क्या क्या होते हैं, टैक्स रेट क्या होता है, ये सब हम पढ़ने जा रहे हैं। तो सेक्शन 2 में हमें Definitions दी होती हैं जनरली, तो यहाँ पर सेक्शन 2 सबसेक्शन 7 में हमें बता रखा है कि what is the meaning of assessee, क्योंकि हम जगह जगह Income Tax में असेसी के बारे में बात करेंगे। Who is assessee, तो असेसी क्या होता है? Assessee means a person by whom any tax or any other sum of money is payable under this act. तो अगर किसी को इस एक्ट में, Income Tax एक्ट में टैक्स देना है या कोई और पैसा देना, कोई और पैसा हो सकता है, इंटरेस्ट, पेनल्टी, कुछ भी हो सकता है। तो जो पैसा देना है अगर किसी भी इंसान को तो उसे हम असेसी बोल देंगे। For the proceeding of his income और income of any other person in respect of whom is assessable. कई बार क्या होता है कि इंसान को अपना टैक्स देने की बजाय किसी और के बिहाफ पर, जैसे लीगल गार्जियन है, कोई माइनर है, उसकी इनकम है, उसके लिए लीगल गार्जियन होगा। या कई बार क्या होता है नॉन रेजिडेंट होते हैं इंडिया के बाहर, तो वो इंडिया में अपने एजेंट अपॉइंट करते हैं, तो वो उनके लिए भी अगर, अ, उनके बिहाफ पर अगर टैक्स देना जा रहा है तो उस रिप्रेजेंटेटिव पर्सन को भी हम असेसी बोलेंगे। इसलिए यहाँ लिखा है कि ना केवल अपनी इनकम के लिए, बाकी अगर किसी और की इनकम के लिए भी असेसेबल है तो हम उसको भी बोल देंगे कि भैया वो असेसी है। If proceeding has been taken for loss sustained by him or any other person, अगर, अ, लॉस हुआ है तो हमें क्या करना होता है, एक है ना ईयर एंड पर, ईयर एंड के बाद कुछ समय मिलता है हमें। जनरली इंडिविजुअल के लिए जुलाई का टाइम होता है और कंपनीज के लिए हमारा पाँच छः महीने और मिल जाते हैं। तो उसमें Income Tax रिटर्न, जिसे हम शॉर्टकट में आईटीआर बोलते हैं, तो आईटीआर फाइल करनी पड़ती है जिसमें बताना पड़ता है कि हमारी कितनी इनकम हुई है। अब अगर हमें लॉस हुआ तो वो भी बताना पड़ता है, क्योंकि अगर लॉस है ना तो अगले साल जब प्रॉफिट होगा तो इस लॉस को उस प्रॉफिट से सेट ऑफ कर लेंगे हम। तो अगर मान लिया किसी को प्रॉफिट नहीं हुआ, टैक्स नहीं दिया, किसी को लॉस हुआ है, फिर उसने अपनी रिटर्न जमा कराई है या बताया है या कोई प्रोसीडिंग्स हुई है, तो वो भी असेसी माना जाएगा। If proceeding has been taken for refund due to him or, uh, such other person, मतलब अगर आपने ज्यादा पैसा जमा करा दिया तो जो पैसा रिफंड चाहिए होगा आपको, उसके लिए प्रोसीडिंग हुई है तो भी आप असेसी माने जाएँगे। डीम्ड असेसी, माना हुआ असेसी आगे हम देखेंगे अगर आगे जरूरत पड़ेगी। Deemed to be assessee in default, मतलब कि आपने कोई काम करना था, Income Tax ने आपको नोटिस भेजा कि आप हमें अपनी इंफॉर्मेशन दीजिए या Income Tax रिटर्न फाइल करिए या टैक्स जमा कराइए। आप जब ना तो टैक्स जमा करा रहे हैं ना Income Tax के लिए कोई इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, आपको असेसी इन डिफॉल्ट मान लिया जाएगा, तो वो भी असेसी माना जाएगा। तो इस पूरी डेफिनेशन, अगर डेफिनेशन आती है तो, तो ऐसे ही लिखनी है, लेकिन समझने के लिए बात है कि अगर Income Tax डिपार्टमेंट का आपसे कोई भी लेना देना है किसी भी तरीके से, तो वो आप क्या माने जाएँगे, आप असेसी हो जाएँगे। अब हम बात करते हैं असेसमेंट ईयर की। असेसमेंट ईयर का मतलब क्या होता है, देखिए जो भी हमारी इनकम होती है ईयर वाइज होगी इनकम, है ना। तो जो भी इनकम होगी एक ईयर में होगी, अप्रैल टू मार्च ईयर होता है हमारा। तो वो ईयर खत्म होने के बाद आपको एक टाइम मिलेगा कि भाई इस इस टाइम में आपको अपनी इनकम को कंप्यूट करना चाहिए। तो होता क्या है, जो 12 महीने होते हैं हमारे, जिस 12 महीने की इनकम हम निकालते हैं वो स्टार्ट होता है फर्स्ट अप्रैल को और एंड होता है थर्टी फर्स्ट मार्च को।
और जब ये ईयर कंप्लीट हो जाएगा तो उस ईयर को कंप्लीट होने के बाद हमारे पास जो नेक्स्ट ईयर आएगा, उस नेक्स्ट ईयर में हम जब इनकम निकालेंगे तो उस इनकम को हम निकालने वाले ईयर को असेसमेंट ईयर बोलेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल सपोज हमारा ईयर स्टार्ट हुआ फर्स्ट अप्रैल 2021 को और एंड हुआ थर्टी फर्स्ट मार्च 22 को, तो इससे जो नेक्स्ट इस ईयर की इनकम, इस ईयर की इनकम हम असेस कर रहे हैं। तो इस ईयर की इनकम को असेस कर रहे हैं तो असेस करना मतलब असेसमेंट। तो कौन से ईयर में असेस करेंगे? जब ये ईयर कंप्लीट हो जाएगा। तो नेक्स्ट ईयर कौन सा होगा हमारा? फर्स्ट अप्रैल 22 से थर्टी फर्स्ट मार्च 23। तो इसको हम जनरली असेसमेंट ईयर शॉर्टकट में लिख देते हैं, असेसमेंट ईयर 22-23। इसे हम ऐसा नहीं बोलते first April to thirty first March, हम 22-23 बोलते हैं। इससे हमें पता चल जाता है कि ये ईयर फर्स्ट अप्रैल को स्टार्ट हुआ और थर्टी फर्स्ट मार्च को एंड हुआ। 22-23 असेसमेंट ईयर। तो ज़्यादातर हम असेसमेंट ईयर को ही बोलते हैं। अब इस असेसमेंट ईयर में सपोज मई 22 की बात करें तो मई 22 में आप पिछले साल की इनकम निकाल रहे होंगे, जो इनकम है 2021-22 की, तो पिछला साल है इसीलिए इसे प्रीवियस ईयर बोल देते। तो जिस ईयर की इनकम निकलेगी वो ईयर क्या है? प्रीवियस ईयर। और जिस ईयर में आप इनकम निकालेंगे वो क्या है? असेसमेंट ईयर। तो असेसमेंट ईयर होता है 12 महीने का। Assessment year means the period starting from April 1 and ending on 31st March. It consists of 12 months immediately after the relevant previous year. जिस प्रीवियस ईयर की आप इनकम निकाल रहे हैं उस प्रीवियस ईयर के एकदम से 12 महीने बाद का जो टाइम पीरियड होता है उसे हम क्या बोलते हैं? Assessment year. Section 2 subsection 9 में हमें इसकी डेफिनेशन बताई गई है। तो डेफिनेशन तो ये है कि previous year, relevant previous year मतलब जिस प्रीवियस ईयर की आप इनकम निकाल रहे हैं उस प्रीवियस ईयर के तुरंत बाद का साल असेसमेंट ईयर है। वैसे अब हमें ये पता चल गया कि अगर हम प्रीवियस ईयर 2021-22 की इनकम निकाल रहे हैं तो उसके लिए असेसमेंट ईयर 2022-23 हो गया। अब अगर हमारी जो इनकम है, जिस प्रीवियस ईयर की आप इनकम कंप्यूट कर रहे हैं, सपोज वो 2021 है, तो इसका रेलेवेंट असेसमेंट ईयर जो होगा वो 21-22 हो जाएगा। तो 21-22 असेसमेंट ईयर है तो उसका प्रीवियस ईयर 2020-21 हो गया। अगर असेसमेंट ईयर 22-23 है तो उसका प्रीवियस ईयर 21-22 हो गया। इसका मतलब हर ईयर प्रीवियस ईयर भी हो सकता है, असेसमेंट ईयर भी हो सकता है। अगर आप पिछले साल की इनकम निकाल रहे हैं तो वो असेसमेंट ईयर है, अगर उसी साल की इनकम कंप्यूट कर रहे हैं तो वो प्रीवियस ईयर है। ठीक है, तो जिस ईयर की इनकम निकाली जाएगी उसे प्रीवियस ईयर बोला जाएगा और जिस ईयर में निकाली जाएगी उसे असेसमेंट ईयर बोला जाएगा।
जो हम इनकम निकालते हैं वो इनकम हम निकालते हैं पर्सन की। अब पर्सन कौन होता है? तो पर्सन होता है सेक्शन 2 सबसेक्शन 31 में बता रखा है पर्सन का क्या मतलब है। तो पर्सन इंक्लूड्स, पर्सन की इंक्लूसिव डेफिनेशन बता रखी है। पर्सन इंक्लूड्स मतलब पर्सन के अंदर कौन कौन है, इंडिविजुअल। जैसे आप अगर जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, तो आपकी जो इनकम है वो एज ए इंडिविजुअल आपके लिए टैक्सेबल होगी। तो आप कौन होंगे? इंडिविजुअल, लेकिन हम आपको पर्सन बोलेंगे Income Tax एक्ट में। हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, HUF बोल देते हैं शॉर्टकट में। हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का मतलब होता है जो फैमिली बिजनेस चल रहा है, फैमिली के मेंबर मिलकर काम कर रहे हैं, उसे हम हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली बोलते हैं। ज्यादातर आप देखते हैं जैसे ज्वेलरी का बिजनेस होता है तो उसमें लिखा होता है Radhelal and sons, Pyarelal and brothers, तो एंड सन्स एंड ब्रदर्स इस तरीके के नाम जनरली हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली HUF में होते हैं। ये एक सेपरेट लीगल एंटिटी है। Income Tax के हिसाब से ये अलग तरीके के इंसान हैं, इसे पर्सन की डेफिनेशन में हम ले रहे हैं। ये सब अलग-अलग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इन सब के टैक्स रेट अलग-अलग है। इंडिविजुअल का टैक्स रेट अलग है, इनको अलग, अगर मान लिया 5 लाख की इनकम है तो इंडिविजुअल को अलग टैक्स अमाउंट देना पड़ेगा, HUF को अलग, पार्टनरशिप को अलग, कंपनी को अलग। इसलिए हमने इन सबको अलग-अलग डिफाइन कर रखा है कि इंडिविजुअल भी है पर्सन में, HUF भी है पर्सन में, पार्टनरशिप फर्म, जैसे हम इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ते हैं अकाउंटिंग फॉर पार्टनरशिप फर्म, तो पार्टनर्स होते हैं एक या एक से ज़्यादा, दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर जब काम करते हैं तो उसे पार्टनरशिप बोलते थे। पार्टनरशिप एक्ट में रजिस्ट्रेशन कराना होता है, पार्टनरशिप फर्म हो गए, और वो अलग से पर्सन होते हैं Income Tax में। कंपनी जो इंडिया में एज ए कंपनी रजिस्टर्ड है उन्हें हम कंपनी बोल देते हैं। इस कंपनी को भी अलग तरीके से टैक्स देना होता है। Association of person and body of individual, इसमें जनरली स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं। एओपी बीओआई हम शॉर्टकट बोलते हैं। एओपी मतलब एसोसिएशन ऑफ पर्सन, क्या हो सकता है? एक इंडिविजुअल और HUF मिलकर काम कर रहे हैं, तो इंडिविजुअल और HUF दो अलग-अलग टाइप के पर्सन दोनों मिलकर काम कर रहे हैं, तो इसे हम बोलते हैं association of person. Body of individual, suppose mister A और मिस्टर बी मिलकर काम कर रहे हैं और पार्टनरशिप में रजिस्ट्रेशन नहीं करा रहे हैं, जैसे आपने कभी जॉइंट वेंचर का नाम सुना हो, तो मिस्टर ए मिस्टर बी मिलकर काम कर रहे हैं लेकिन एज ए पार्टनरशिप फर्म काम नहीं कर रहे हैं, तो उनको बॉडी ऑफ इंडिविजुअल बोलेंगे क्योंकि दोनों इंडिविजुअल है। लेकिन अगर एक पार्टनरशिप फर्म, सपोज एक पार्टनरशिप फर्म और एक कंपनी मिलकर काम कर रही है और किसी तरीके से अलग टाइप की रजिस्ट्रेशन उन्होंने नहीं कराया है, तो ये एसोसिएशन ऑफ पर्सन है क्योंकि अलग-अलग टाइप के पर्सन इंक्लूड हो गए, पार्टनरशिप फर्म और कंपनी मिलकर काम कर रही है।
लोकल अथॉरिटी जैसे नगर निगम होती है, म्यूनिसिपैलिटी होती है, इनको भी इनकम होती है, ये हमारे से पैसा लेते हैं, अलग-अलग तरीके के काम करते हैं, तो इनको भी टैक्स देना पड़ता है। इसके अलावा एवरी आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, अगर कोई ऐसा इंसान है जिसकी इनकम तो है लेकिन फर्स्ट सिक्स पॉइंट में नहीं आता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, एवरी आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। जैसे कि आ, हमारे पास ट्रस्ट होती है, यूनिवर्सिटी होती है, जिस यूनिवर्सिटी में आप पढ़ते हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी है, अलग-अलग स्टेट की यूनिवर्सिटी होती हैं, और मंदिर होते हैं, मस्जिद होती हैं, तो ये सब artificial, every artificial judicial person में आ जाते हैं। इन सब की इनकम भी टैक्सेबल होती है एज ए सेपरेट पर्सन। तो इन सब के अलग-अलग टैक्स रेट हैं, इसलिए इनको अलग-अलग हमने डिफाइन किया हुआ। प्रीवियस ईयर की बात करते हैं, जैसे अभी अभी हमने देखा था असेसमेंट ईयर क्या होता है। असेसमेंट ईयर होता है जिस ईयर में हम प्रीवियस ईयर की इनकम निकालते हैं। तो प्रीवियस ईयर क्या होता है, जिस ईयर की इनकम हम कंप्यूट कर रहे हैं। सेक्शन थ्री हमें बताता है प्रीवियस ईयर के बारे में। The year in which income is earned is known as previous year. जिस ईयर की इनकम है उसको हम प्रीवियस ईयर बोलते हैं। Income can not be computed unless year is fully completed. जब तक ईयर कंप्लीट नहीं होगा आप उस ईयर की इनकम कैसे कंप्यूट करेंगे। So that, so the year income of which is computed to pay tax is called previous year. It is start on first April and end on thirty first March. But कभी-कभी ऐसा होता है कि ये एक साल से कम पीरियड होता है, क्योंकि आप पहली बार लाइफ में इनकम कमाना शुरू कर रहे हैं तो वो फर्स्ट अप्रैल से शुरू नहीं करेंगे, जरूरी तो नहीं है कि फर्स्ट अप्रैल से शुरू करें। तो फर्स्ट ईयर आपकी अर्निंग का वो हमारा बारह महीने से कम का हो सकता है। However, in case of newly set up business or profession or where assessee start earning for the first time, previous year start from the date when new source of income started. Every previous year ends on thirty-first March. तो, अ, अगर आप पहली बार अर्निंग कर रहे हैं तो स्टार्टिंग डेट वो होगी जिस दिन से आप अर्निंग करना शुरू कर रहे हैं, लेकिन एंडिंग डेट तो थर्टी फर्स्ट मार्च ही होगी। Normally income tax is computed and payable by the assessee in assessment year, but in some cases assessee has to pay tax on the income of previous year in the same previous year. Means आपसे जब बात हो गई कि आप जिस प्रीवियस ईयर की इनकम निकाल रहे हो वो तब तक नहीं निकाल सकते जब तक कि वो ईयर कंप्लीट ना हो जाए, असेसमेंट ईयर में निकालेंगे। लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शन है कि आपको प्रीवियस ईयर की इनकम प्रीवियस ईयर में ही निकालकर तभी टैक्स जमा कराना पड़ेगा। ये क्या एक्सेप्शन है और क्यों है, एक एग्जांपल देखिए। सपोज आप यूएसए की एक कंपनी है और आपका एक शिप इंडिया में आता है, 20 मई 22 को। यहाँ पर वो पैसेंजर्स को और गुड्स को उतारता है और वापस जाता है। अब Income Tax एक्ट के हिसाब से अगर आप इंडिया से किसी भी तरीके से कनेक्ट होकर कुछ भी इनकम करेंगे तो आपको इंडिया में Income Tax देना पड़ेगा। तो अब इंडिया का Income Tax एक्ट इस शिप के ओनर से कहेगा कि भैया आपने इंडिया में पैसेंजर को छोड़ा है, गुड्स को छोड़ा है, उनसे पैसा लिया है, आपने प्रॉफिट कमाया है, तो आपको इंडिया में टैक्स देना पड़ेगा। अगर ये कहते हैं ठीक है, अभी तो ये प्रीवियस ईयर है, twenty two twenty three previous year है और ये असेसमेंट ईयर 23-24 होगा, तो जब ये असेसमेंट ईयर 23-24 होगा हम इनकम निकालेंगे और आपके पास जमा करा देंगे। लेकिन Income Tax डिपार्टमेंट इंडिया का सोचेगा कि ये यूएसए की एक कंपनी है, इंडिया में आज माल उतारा है, हो सकता है लाइफ में ये दोबारा ही ना आए इंडिया में, कभी माल देने ही ना आए, तो इनको कहाँ पकड़ते रहेंगे। तो इनसे कहा गया कि नहीं भैया, हम आपका वेट नहीं करेंगे, आप आज ही हमारे को टैक्स जमा कराओ। तो ये कहेंगे टैक्स जो कंप्यूटेशन है वो तो बड़ा लंबा प्रोसेस है, तो इतना लंबा प्रोसेस हम कैसे करेंगे। तो इन्हें सिंप्लीफाइड वर्जन दे दिया, इनसे कहा आपके लिए लंबा प्रोसेस नहीं है। सेक्शन 172 में इनसे कहा शिपिंग बिजनेस है नॉन रेजिडेंट का। ये रेजिडेंट कौन होते हैं, नॉन रेजिडेंट कौन होते हैं, ये हम अभी नेक्स्ट चैप्टर में सीखेंगे रेजिडेंशियल स्टेटस में। फिलहाल ये मानिए जो इंडिया से बाहर है वो नॉन रेजिडेंट है, एक सामान्य भाषा के तौर पर। तो शिपिंग बिजनेस किसी नॉन रेजिडेंट का है, वो इंडिया में आया, लोगों को उतारा या सामान उतारा या दोनों चीजों को अर्निंग करी, तो वो जाने से पहले हम उनसे क्या कहेंगे, भैया 7.5% जो भी आपको पैसा मिला है या मिलेगा, मतलब ड्यू बेसिस पे आपने काम करा किसी के लिए या कैश बेसिस पर, आपका जो भी आपको किराया फ्रेट मिला है उसकी 7.5% हम मान लेंगे इनकम है, और उसके ऊपर भैया Income Tax दो तभी हम आपको जाने देंगे, वरना हम आपको इंडिया से वापस नहीं जाने देंगे। तो ये एक ऐसा सिस्टम बनाया ताकि हमारे को एक सिंपल तरीके से पैसा मिल जाए। ऐसी सेक्शन 174 में बोला कोई इंडिया छोड़कर जा रहा है, अब कोई इंडिया छोड़कर हमेशा के लिए जा रहा है तो भैया वापस कब आएगा कब नहीं आएगा पता नहीं, तो उसे कहेंगे भैया पहले टैक्स दे दे हमारे को, जिस दिन इंडिया छोड़कर जा रहे हो उस दिन तक की इनकम पर टैक्स दे दो, उसके बाद में हम आपको जाने देंगे। सेक्शन 174 है association of person body of individual for form for the short period. हमने बात करी थी कुछ लोग मिलकर काम कर रहे हैं, एसोसिएशन ऑफ पर्सन है या बॉडी ऑफ इंडिविजुअल है। Suppose mister A mister B है, उन दोनों ने सोचा कि दिवाली आ रही है, दिवाली पर पटाखे की दुकान लगाते हैं, तो इन्होंने 15 दिन पहले, महीना भर पहले पटाखे की दुकान लगाई, दिवाली खत्म हुई और काम खत्म।
अब इनको कहाँ ढूंढते रहेंगे, कहाँ पकड़ते रहेंगे, तो शॉर्ट पीरियड के लिए फॉर्म हुए थे ये, इनसे कहा जाएगा भैया अभी दे दो tax. Personal section 175 person likely to transfer property to avoid tax. अगर कोई ऐसा इंसान है जो अपनी प्रॉपर्टी वगैरह बेच रहा है और हमें Income Tax डिपार्टमेंट को लगता है कि भैया ये टैक्स बचाने के लिए कर रहा है, तो उससे कहा जा सकता है कि भैया आप अभी हमें टैक्स डिपॉजिट करा दीजिए। Section 176 income from discontinued business. अगर आपने बिजनेस बंद कर दिया तो अब पता नहीं आप फ्यूचर में बिजनेस दोबारा स्टार्ट करेंगे नहीं, कहाँ मिलेंगे, तो आपसे कहा जा सकता है कि भैया अभी आप टैक्स जमा करा दो। कुछ अनडिस्क्लोज सोर्सेज होती हैं इनकम की, जैसे आपने पिक्चर देखी होगी शायद रेड, या आपको पता होगा कि Income Tax डिपार्टमेंट वाले रेड मारते हैं कई बार, तो वहां पर आपको Income Tax डिपार्टमेंट को पैसा मिला, तो अब उनसे ये नहीं कहा जाएगा पैसा मिला तो अगले साल इनकम निकालना, तो उसी टाइम इनकम निकालकर उसी टाइम टैक्स लेंगे आपसे। तो अगर अनडिस्क्लोज सोर्स ऑफ इनकम है, अनडिस्क्लोज मतलब आपने बताई नहीं, पकड़े गए और पकड़े जाने पर मिला कैश क्रेडिट, मतलब आपके अकाउंट में कहीं पैसा मिला, तो सेक्शन 68 बोलता है अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट है, आपने बता नहीं रखा और पता चला आपके नाम पर प्रॉपर्टीज है। तो इसमें क्या रहता है कि कुछ नहीं हो तो जिस साल आपने इन्वेस्टमेंट खरीदी है उस साल की इनकम मान लेंगे। लेकिन कैश के बारे में आपसे पूछा, मान लिया आपके घर पे रेड लगी और 5 करोड़ रुपए मिले, आपसे कहा जी ये 5 करोड़ रुपए कहाँ से आए, आपने कहा हमें याद नहीं कहाँ से आए, तो कब की इनकम माने, अभी की इनकम मानेंगे, तो अभी टैक्स देना पड़ेगा। तो section 69 A unexplained money, amount of investment not fully disclosed in the account, section 69 B मतलब कि आपने अपनी इन्वेस्टमेंट दिखा रखी है 5 करोड़ है, एक्चुअल में 10 करोड़ या 8 करोड़, तो जो डिफरेंस है वो पर ही टैक्स देना पड़ेगा आपको। अनएक्सप्लेन्ड एक्सपेंडिचर, एक आदमी ने बहुत बहुत ज्यादा हाई फाई शादी करी अपनी बेटी की, और उस शादी को देखकर Income Tax डिपार्टमेंट का नोटिस आया कि आप बताओ ये पैसा खर्च कहाँ से किया, क्योंकि खर्च करने के लिए भी तो पैसा कहीं से आएगा, या तो आप दिखाइए मैंने लोन लिया है, या कहीं नहीं बता, आपने कहा मुझे तो याद नहीं पैसा कहाँ से आया। Income Tax रिटर्न आपने फाइल नहीं कर रखी है, फाइल कर रखी है तो बहुत कम कर रखी है। मान लिया पिछले 10 साल की Income Tax रिटर्न देखी तो आपने 10 साल में 5-5 लाख रुपए की इनकम दिखा रखी है, तो पिछले 10 साल में आपने 5-5 लाख की 50 लाख की इनकम दिखा रखी है और खर्चा आपने 200 करोड़ रुपए कर दिया, तो कहाँ से पैसा आया आपके पास? तो कुछ नहीं बता पा रहे हैं तो हम इसी साल की इनकम मान लेंगे। एक वो होता है अमाउंट बोरोड और रिपेड ऑन हुंडी, एक अनऑथराइज तरीका है पैसा लेना देने का, तो वो भी हम उसको इनकम मान लेते हैं। Income Tax की कुछ करेक्टरिस्टिक्स की बात करें कि क्या इसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं, तो Income Tax एक डायरेक्ट टैक्स है। हमारे यहाँ टैक्स दो टाइप के होते हैं, एक डायरेक्ट टैक्स होता है, एक इनडायरेक्ट टैक्स होता है। डायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है कि जिसके ऊपर टैक्स पड़ रहा है वो खुद ही गवर्नमेंट के पास जमा करा रहा है। अगर आपको टैक्स देना है तो आप खुद ही जमा कराओगे। और इनडायरेक्ट टैक्स होता है आपके ऊपर टैक्स पड़ रहा है लेकिन आप खुद जमा नहीं कराओगे, जैसे कि GST होता है। आपने क्या करा, एक दुकान पर गए, कुछ सामान खरीदा और उस पर GST का अमाउंट आपने दुकानदार को दे दिया, वो दुकानदार पैसा जमा कराएगा गवर्नमेंट के पास, तो आपने खुद से गवर्नमेंट के पास पैसा जमा नहीं किया, उसे इनडायरेक्ट टैक्स देते हैं। ऐसे ही वैट बोलते हैं, आपने पेट्रोल डलवाया, पेट्रोल डलवाया, आपने पेट्रोल पंप वाले को पैसा दे दिया, अब पेट्रोल पंप वाला गवर्नमेंट के पास वैट का पैसा जमा कराएगा, तो आप खुद पैसा जमा नहीं करा रहे हैं तो उसे वैट बोलते हैं, मतलब इनडायरेक्ट टैक्स बोल देते हैं। Income tax is levied on the income of the person. आपकी इनकम होगी तभी आपके ऊपर टैक्स लगेगा, अगर आपकी इनकम नहीं है तो आपके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। और किस पर लगेगी टैक्स, किस पर लगेगा? पर्सन पर। पर्सन में हमने पढ़ा था individual, HUF, company, firm, AOP, BOI, local authority, artificial judicial person, इन सब के ऊपर लगेगा। जो Income Tax लगेगा वो प्रीवियस ईयर की इनकम के ऊपर लगेगा, पिछले साल की इनकम के ऊपर लगेगा। Income tax applicable tax rate के हिसाब से लगाया जाएगा। Income Tax को ड्यू डेट से पहले जमा कराना पड़ेगा अगर आप पेनल्टी और इंटरेस्ट से बचना चाहते हैं। अगर आप एक टाइम पीरियड तक पैसा जमा नहीं कराएँगे गवर्नमेंट के पास तो आपके ऊपर पेनल्टी वगैरह लगाई जा सकती है। इनकम कंप्यूट करने के लिए Income Tax में इनकम को मेजर पांच पार्ट में, फाइव पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। कंप्यूटेशन ऑफ इनकम में आपको पांच हिस्सों में इनकम को डिवाइड किया गया है। नंबर वन है सैलरी की इनकम। आपकी जो भी इनकम सैलरी की है वो फर्स्ट हेड बोलते हैं हम इसको। Income Tax में फर्स्ट हेड इनकम का जो होता है उसे हम सैलरी बोलते हैं। तो इनकम फ्रॉम सैलरी, सैलरी का मतलब है कि आप कहीं जॉब करते हैं, आप कहीं एम्प्लॉय हैं, आपको वहां से सैलरी की इनकम होती है, तो उसके अलग से कायदे कानून हैं, रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, वो हम फर्स्ट हेड ऑफ इनकम, इसे हेड ऑफ इनकम बोलते हैं, तो फर्स्ट हेड ऑफ इनकम में कंप्यूट करते हैं। इसका एक पूरा चैप्टर है जो हम पढ़ेंगे और काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होता है ये, इसमें बहुत सारी बातें हमें सीखने को मिलती हैं।
इसके अंदर हम बेसिक सैलरी लिखेंगे, जो बेसिक सैलरी आपको मिलती है। इसके अलावा अगर बोनस कमीशन मिलता है तो वो भी हम कंप्यूट करके टैक्सेबल करेंगे। अलाउंसेस, हम अलाउंसेस क्या होता है? अलाउंसेस होता है other than basic salary, commission और बोनस, आपको किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए कैश अमाउंट दिया जाता है तो उसे हम अलाउंस बोलते हैं। For example house rent allowance, आप किराए के मकान में रहते हैं और आपको आपकी कंपनी, आपका एम्प्लॉयर पैसा देता है ताकि आप किराए के मकान का पैसा दे सके, तो वो हाउस रेंट अलाउंस कहलाती है। तो अलाउंसेस होती हैं। ऐसे ट्रैवलिंग अलाउंस होती है, आपको कहीं इधर से उधर काम से भेज दिया तो रास्ते के खर्चे के लिए आपको ट्रैवलिंग अलाउंस दिया, घर से ऑफिस आने के लिए दिया ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस, कन्वेंस अलाउंस दिया, आप अपनी कन्वेंस से जा रहे हैं आ रहे हैं, पेट्रोल भरवाने के लिए पैसा दिया, तो किसी भी पर्पस के लिए अलाउंस दिया जा सकता है। कुछ अलाउंसेस टैक्सेबल होते हैं, कुछ अलाउंसेस फ्री होते हैं। ये सब हम सैलरी के चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। परक्यूजिट्स होती हैं, फैसिलिटीज होती हैं, जनरली नॉन कैश फैसिलिटीज होती हैं, जैसे आपको रहने के लिए घर दे दिया, तो अब घर दे दिया तो वो आपको पैसा तो मिला नहीं, आपको रहने के लिए घर मिला है, तो वो जो फैसिलिटी है ये भी टैक्सेबल होती है। कुछ फ्री होती है, कुछ टैक्सेबल होती है। जैसे आपको मोबाइल फोन दे दिया तो ये फ्री फैसिलिटी होती है, आपको लैपटॉप दे दिया ये फ्री फैसिलिटी होती है, आपको रहने के लिए घर दिया ये टैक्सेबल फैसिलिटी होती है। तो all these facilities are taxable under the heading perquisites, ये भी हम पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा कोई रिटायरमेंट बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे आपको पेंशन मिलती है, ग्रेचुटी मिलती है, तो वो सब यहाँ पर हम कैलकुलेट करेंगे उसको। Profit in lieu of salary, salary की जगह कोई और प्रॉफिट का हिस्सा मिलता है, प्रोविडेंट फंड होता है जैसे, उसमें भी पैसा आपका एम्प्लॉयर डिपॉजिट कराता है तो वो भी टैक्सेबल कुछ होता है, कुछ एग्जेम्प्ट होता है। इन सबको ऐड करके हम जो निकालते हैं उसे हम बोलते हैं ग्रॉस सैलरी। अब इस ग्रॉस सैलरी में हमको डिडक्शंस देते हैं। डिडक्शंस हमारी दो टाइप की होती हैं, एक तो हेड वाइज, जैसे सैलरी का चैप्टर पढ़ेंगे तो सैलरी के चैप्टर में आपको कुछ डिडक्शंस मिलेंगी। एक होती है पांच, मैंने बताया there are five heads of income. Salary है, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी है, profit and gain from business और प्रोफेशन है, कैपिटल गेन है, अदर सोर्सेज है। इन पांचों हेड की इनकम को ऐड करने के बाद भी कुछ डिडक्शंस मिलती हैं हमें, जिसे हम चैप्टर सिक्स से बोल देते हैं। वहां पर सेक्शन 80 सी से 80 यू तक की डिडक्शंस मिलती हैं, वो अलग होती हैं। पूरे पांचों हेड की इनकम को ऐड करने के बाद भी डिडक्शन मिलती है और हर एक चैप्टर वाइज हेड वाइज भी डिडक्शन मिलती है। तो सैलरी के चैप्टर में हमें सेक्शन 16 में डिडक्शन मिलती है और ये तीन डिडक्शन होती हैं। एक स्टैंडर्ड डिडक्शन होती है, एक एंटरटेनमेंट अलाउंस की डिडक्शन होती है, प्रोफेशनल टैक्स या एम्प्लॉयमेंट टैक्स की डिडक्शन होती है। ये सब कुछ हम सैलरी के चैप्टर में पढ़ेंगे और ये लेस करने के बाद जो आता है उसे हम इनकम फ्रॉम सैलरी बोल देते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट इनकम आती है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी।
अगर हम अपना घर किराए पर देते हैं तो वहां से जो इनकम आती है उसे इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी बोल देते हैं। यहाँ पर जरूरी नहीं है कि जो आपको किराया मिला है वही टैक्सेबल हो। हो सकता है आपको किराया मिला पचास हजार लेकिन इनकम टैक्सेबल हो रही है साठ हजार, तो वो जो इनकम जरूरी नहीं है किराया मिले तो उसको हम बोलते हैं ग्रॉस एनुअल वैल्यू। तो इसकी कंप्यूटेशन कैसे होती है ये हम हाउस प्रॉपर्टी के चैप्टर में पढ़ेंगे। तो ग्रॉस एनुअल वैल्यू निकालने के बाद इसमें जो आपने टैक्सेस दिए हैं म्यूनिसिपैलिटी को वो माइनस हो जाते हैं, तो उसे net annual value annual value बोलते हैं। जैसे सैलरी के चैप्टर में सेक्शन 16 में डिडक्शन मिलती है, ऐसे ही हाउस प्रॉपर्टी के चैप्टर में सेक्शन 24 में डिडक्शन मिलती है। ये दो टाइप की होती है, स्टैंडर्ड डिडक्शन और interest on loan. Standard deduction 30% मिलता है, यहाँ पर 30% डिडक्शन मिलता है सबको। Profit and gain from business और प्रोफेशन आता है, फिर हमारा नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट हेड आता है, जिसमें आप अगर बिजनेस करते हैं या अगर आप प्रोफेशनल हैं तो आपकी जो इनकम होती है वो इस हेड में टैक्सेबल हो जाती है। या तो आप बिजनेस है करते हैं या फिर आप प्रोफेशनल्स हैं, तो डॉक्टर हैं, लॉयर हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, तो ये सब प्रोफेशनल्स हैं, तो ये यहाँ पर टैक्सेबल हो जाता है। या आप बिजनेस करते हैं, अपना बिजनेस है तो भी वो यहाँ पर आपकी इनकम टैक्सेबल होती है। यहाँ पर ये बात ध्यान रखनी होती है कि आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं, जो आपने इलेवेंथ में भी सीखा है, तो वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जो नेट प्रॉफिट निकलता है वो नेट प्रॉफिट और Income Tax के हिसाब से जिस प्रॉफिट पर टैक्स लगाना है वो दोनों अलग-अलग होते हैं। क्योंकि जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हम इलेवेंथ क्लास में बनाना सीखते हैं वहां पर हम कोई फाइव हेड की बात नहीं करते हैं, वहां तो हम इनकम नेट प्रॉफिट निकाल देते हैं। सपोज रेंट मिला हमें तो वो इनकम में लिख देते हैं, यहाँ तो रेंटल इनकम अलग से टैक्सेबल हो रही है, तो यहाँ पर थोड़ा सा अलग तरीके से प्रॉफिट निकाला जाएगा। दूसरा, वहां पर डेप्रिसिएशन रेट या तो हम अपनी तरफ से डिसाइड करते हैं या फिर as per companies law, company law के हिसाब से जो रहता है वो हम लेते हैं। यहाँ पर Income Tax के हिसाब से डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करने का मेथड भी डिफरेंट है। कुछ एक्सपेंस ऐसे हैं जो Income Tax में मना कर रखे हैं कि हम आपको अलाउ नहीं करेंगे, वो खर्चे आप अपने पी एंड एल में नहीं लिख सकते। तो उन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए या तो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दोबारा बनाएंगे as per income tax act, या कुछ चीजों को प्लस माइनस करेंगे और वो प्लस माइनस करके हम बिजनेस की income as per income tax act निकालेंगे। इसके बाद फोर्थ हेड आता है हमारा इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन। जब कोई एसेट बेचने से हमें प्रॉफिट होता है या लॉस होता है तो वो हम इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन के चैप्टर में कैलकुलेट करते हैं। जैसे हमने कोई अपनी प्रॉपर्टी को सेल आउट करा, एक घर है जो 20 लाख का खरीद के 50 लाख में सेल कर दिया, तो जो प्रॉफिट हुआ वो यहाँ पर टैक्सेबल होगा। ये भी पूरा एक चैप्टर बहुत काफी बड़ा चैप्टर है जो हम पढ़ेंगे आगे जाकर। और चार हेड जो थे हमारे अभी हमने देखे, सैलरी हो गई।
हाउस प्रॉपर्टी, बिजनेस प्रोफेशन और कैपिटल गेन, इन चारों हेड में अगर कोई इनकम टैक्सेबल नहीं हुई है तो फिफ्थ हेड में टैक्सेबल हो जाती है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में। कुछ इनकम है जो स्पेसिफिकली यहाँ पर आती भी है, जैसे आपको इंटरेस्ट मिला, डिविडेंड मिला, आपको कैजुअल इनकम हुई, लॉटरी लग गई, आप केबीसी में जीत गए पैसा, है ना, गिफ्ट मिले, तो वो सब कुछ यहाँ पर टैक्सेबल होते हैं। यहाँ पर सेक्शन 57 में आपको एजम्पशंस मिलती हैं। यहाँ पर कैपिटल गेन में सेक्शन 54 में मिलती है। कैपिटल, अ, पीजीपीपी में सेक्शन 30 से लेकर 37 तक मेन है, वहां पर आपको डिडक्शंस मिलती हैं, वो सब हम उसमें पढ़ेंगे। जब पांचों हेड की इनकम को ऐड किया जाएगा तो उसे ग्रॉस टोटल इनकम बोला जाएगा। इस ग्रॉस टोटल इनकम में से हम 80C से 80U तक के सेक्शन की अलग से डिडक्शंस देंगे, फिर जो आएगा उसे हम टैक्सेबल टोटल इनकम बोलेंगे। इस टैक्सेबल टोटल इनकम पर हम टैक्स लगाएंगे। टैक्स रेट हम सीखेंगे अभी थोड़ी देर में इसी चैप्टर में। उसमें कोई सरचार्ज वगैरह है तो वो ऐड करेंगे, वो क्या होता है वो भी अभी सीखेंगे। और इसके अलावा कोई सेस है वो भी ऐड हो जाएगा। और हमने कोई एडवांस टैक्स जमा कराया था तो माइनस हो जाएगा, ताकि हम पता लगा पाए कि हमारी टैक्स लाइबिलिटी क्या है। एडवांस टैक्स, अभी ये रूल है कि अगर आपको पूरे साल में दस हजार रुपये से ज़्यादा टैक्स देने की उम्मीद है तो आपको साल में चार बार आपको एडवांस टैक्स जमा कराना पड़ेगा इन केस ऑफ कंपनी। जो हमारे, अ, चार ड्यू डेट होती हैं, फर्स्ट क्वार्टर की एंड होने से पंद्रह दिन पहले, first quarter April to June होता है तो फिफ्टीन जून, और सेकंड क्वार्टर फिफ्टीन सितंबर, थर्ड क्वार्टर फिफ्टीन दिसंबर और लास्ट में फिफ्टीन मार्च। चार इंस्टॉलमेंट में आपको पैसा जमा कराना पड़ता है। उसका एक अलग चैप्टर है, वो भी हम पढ़ेंगे बाद में। टीडीएस क्या होता है, अगर टीडीएस के बारे में हम समझते हैं, जो बहुत जरूरी है समझना टीडीएस के बारे में। टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स ये होता क्या है। देखिए, गवर्नमेंट के लिए, Income Tax डिपार्टमेंट के लिए बहुत मुश्किल है कि वो पता लगाएं किस इंसान की कितनी इनकम है। जैसे एक कंपनी है, इस कंपनी में पांच हजार एम्प्लॉय काम करते हैं। ये कंपनी इन सब एम्प्लॉय को सैलरी की पेमेंट करती है, तो ये सारी कंपनी सैलरी की इनकम कमाते हैं। लेकिन खुद से कोई गवर्नमेंट को जाकर बताता नहीं है कि भैया मेरी सैलरी की इनकम है और ये टैक्स ले लो। निन्यानवे परसेंट लोग बताते ही नहीं है। अब ये बहुत बड़ी दिक्कत है कंपनी, अ, गवर्नमेंट के सामने कि इंडिया की अगर हम देखें पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा, वो किस किस को पकड़ेंगे। तो गवर्नमेंट ने इसका एक शॉर्टकट फॉर्मूला सोचा। वो शॉर्टकट फॉर्मूला क्या है कि कंपनी अपना पी एंड एल अकाउंट बनाती है और इस पी एंड एल में वो अपना सैलरी का खर्चा लिखती है। मान लिया उन्होंने दो सौ करोड़ रुपए सैलरी का खर्चा लिखा।
कंपनी पर टैक्स लगता है। तो गवर्नमेंट ने, Income Tax डिपार्टमेंट ने कंपनी से कहा कि ये 200 करोड़ रुपए का जो आपने सैलरी दिया है, हम आपका खर्चा मान रहे हैं, आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा, आप हमें टैक्स कम दोगे, ठीक है, लेकिन ये जो 200 करोड़ रुपए आपने जिन लोगों को दिया है वो आपके एम्प्लॉय हैं, उनकी तो इनकम है ये, तो उनको टैक्स देना चाहिए, वो हमें देते नहीं है। तो आप एक काम करो, आप एक काम करो, आप इसमें से इनका टैक्स पहले ही काट लो और उनको टैक्स काटने के बाद में पैसा दो, टैक्स हमें दे दो। तो इनसे कहा कंपनी से कि आपको तो उनको सैलरी देनी है, आप टैक्स कंप्यूट करके उनका टैक्स काट के हमारे पास जमा करा दो, हमारा काम बच जाएगा। तो ऐसे ही सैलरी की तरह ऐसे और बहुत सारी चीजें हैं, सेक्शन 194 उस में हम पढ़ते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप एक प्रोफेशनल को कुछ पेमेंट कर रहे हो, तो उस प्रोफेशनल को आप पेमेंट करेंगे तो अगर थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा पेमेंट होता है, 194 जे में हम पढ़ते हैं, तो वहां पर आपको टेन परसेंट टीडीएस काट। तो सपोज आपने किसी को एक लाख रुपया जमा किया, पेमेंट करा, तो उसमें बोला गया कि आप टेन परसेंट मतलब दस हजार टीडीएस काट के गवर्नमेंट के पास जमा कराओ। अब सपोज आपने मुझे पेमेंट करी एक लाख रुपए की, उस पर दस परसेंट टैक्स काट के जमा करा दिया, तो आप कहाँ जमा कराएंगे? आप मेरा एक अकाउंट नंबर होता है Income Tax डिपार्टमेंट के पास, जिसे पैन, परमानेंट अकाउंट नंबर बोलते हैं, तो उस परमानेंट अकाउंट नंबर को लिखकर आप वो पैसा जमा करा दोगे गवर्नमेंट के पास। अब आपने मुझे एक लाख रुपए दिया और दस परसेंट दस हजार जमा करा दिया, हो सकता है मेरी दस हजार रुपए का टैक्स बनता ही ना हो। तो मैं क्या करूंगा, जब अपनी Income Tax रिटर्न साल के एंड में जमा कराऊंगा तो मैं उसमें लिख दूंगा कि भैया मेरी टोटल इनकम इतनी है, सपोज पांच लाख तक की इनकम फ्री है, मेरी आपके अलावा और कहीं इनकम ही नहीं हुई, तो एक लाख रुपए की इनकम मेरी हुई, उस पर दस हजार का टैक्स कट गया और टैक्स बनता है मेरा जीरो। तो मैं वहां कहूंगा कि भैया मेरा टैक्स कितना है, ये देखो टोटल टैक्सेबल इनकम कितनी हो गई वन लाख, उस वन लाख के ऊपर टैक्स कितना हुआ जीरो, और मेरा टीडीएस कितना कट गया दस हजार। तो मैं कहूंगा दस हजार मुझे रिफंड चाहिए क्योंकि मेरा पैसा आपके पास आ गया जबकि उसका कोई हिसाब किताब बनता नहीं था, तो इसे हम रिफंड ले लेते हैं। तो अगर आपका टैक्स नहीं बनता है तो आप गवर्नमेंट से वापस भी पैसा ले सकते हैं, रिफंड ले सकते हैं। सेक्शन 288 ए कहता है कि जो भी आपकी इनकम है उसे आप नियरेस्ट टेन रुपीज में राउंड ऑफ कर देंगे। जैसे आपकी इनकम आई सपोज 99,999, तो नियरेस्ट टेन रुपीज में राउंड ऑफ करके वन लाख कर देंगे। अगर ये 91 होता तो मैं इसे नियरेस्ट टेन रुपीज में 99,990 कर देता। और ऐसे ही सेक्शन 288 बी कहता है कि आप Income Tax को भी नियरेस्ट टेन रुपीज में राउंड ऑफ कर देंगे। जो आपका Income Tax है वो भी आप नियरेस्ट टेन रुपीज में राउंड ऑफ करेंगे और इनकम को भी नियरेस्ट टेन रुपीज में राउंड ऑफ करेंगे।